टॉपर्स कुछ भी चीज अलग नहीं करते हैं, वो हर चीज को अलग तरीके से करते हैं। और बच्चे क्या करेंगे, अभी तो मगअप कर लेंगे, कुछ भी चीज याद कर ली, बस पढ़े गए पढ़े गए पढ़े गए, फिर उनके बाद में जाके क्या होता है, हाथ पैर फूलने हो जाते हैं कि भैया आप कैसे लिखे कैसे लिखे, एंग्जाइटी होनी शुरू हो जाती है। ज्यादा टाइम हम एंड में देने से बढ़िया अभी से धीरे धीरे टाइम दे दें तो हम एंड में जाके अपने आप थोड़ी क्लास से आगे होंगे। Hello everyone, this is Shobhit Nirwan और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स के बारे में, जो कि आप जो लक्ष्य लेके बैठे हो ना कि मैं दसवीं में इतना स्कोर करूंगा या मैं दसवीं में इतना स्कोर करूंगी, उस लक्ष्य को पाने के लिए आपको सहयोग करेंगे। आपसे जो सीनियर बैच था ना, जो इस समय इलेवंथ में आ चुके हैं, वो मेरे से पढ़े थे, उनसे भी सीनियर बैच पढ़ा था और उन सभी ने फोड़ दिया है। आपके सीनियर बैच ने तो बहुत तगड़ा फोड़ा है, उन सभी के बहुत तगड़े तगड़े नंबर आए हैं और मैं भी आपसे ये एक्सपेक्ट करूंगा कि आप फोड़ोगे। टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, मैं आप सभी के साथ खड़ा हूं। जो जो चीजें आपको प्रोवाइड करनी है, बैक एंड में बहुत सारी चीजें आपके लिए बनाई जा रही हैं, कुछ कुछ प्यारी चीजें मैं आप सभी के लिए बना रहा हूं, वो आपको धीरे धीरे चैनल पर मिलनी शुरू हो जाएंगी। तो इसलिए बस एक गुजारिश रहेगी कि ये जो लाल बटन है इसको दबा के जो घंटी है उसको ऑल पे कर देना। बहुत बहुत सारी चीजें आने वाली हैं, आप जब देखोगे ना आपके होश उड़ जाएंगे, मैं इस बात की गारंटी देता हूं। पॉइंट ये है, जितने भी सीनियर्स थे आपके, उन सभी ने बहुत अच्छा फोड़ा है। उन सभी के साथ मेरी एक मीटिंग हुई है, जितने भी बच्चे थे 97%, 98%, 99% वाले, 99.8% वाले, उन सभी के साथ मेरी एक मीटिंग हुई। एक बार मैं बैठा उनके साथ ये जानने के लिए कि यार मैंने चीजें बताई वो ठीक है, उसके अलावा क्या उन्होंने कोई और चीजें करी थी, क्या क्या चीजें उन्होंने और नहीं अपनाई थी जिससे वो इतना तगड़ा स्कोर लेके आए हैं। वही सारे पॉइंट्स मैं आज भी इस वीडियो में आप सभी के साथ डिस्कस करने आया हूं। तो अपनी सीट की पेटी बांध के ना आराम से बैठ जाओ, जो जो पॉइंट यहाँ पे बता रहा हूं उनको ध्यान से सुनो, इसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश करो, क्योंकि खाली सुनने से नहीं होने वाला। आप सभी ने इस चीज को रियलाइज कर लिया होगा कि भैया हम ज्ञान तो बहुत ले लेते हैं पर उसको हमारे ऊपर फर्क नहीं पड़ता। फर्क इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि हम सिर्फ सुन लेते हैं और उसको इंप्लीमेंट नहीं करते। कोशिश करना जो चीजें यहाँ पे बताई जा रही हैं उसको अभी इसी वक्त वीडियो के बाद आप इंप्लीमेंट कर लो अपनी लाइफ में। जितना स्कोर सोच रहे हो ना, दसवीं तो बहुत छोटी चीज है यार, आगे ग्यारहवीं बारहवीं एक बहुत बड़ा पहाड़ है, उसके बाद एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है जो और बड़ा पहाड़ है, उसको भी आराम से फोड़ दोगे कि अगर अभी ये वाला जो बेसिक है ये क्लियर रहेगा तो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? एक चीज और कि आपके पंद्रह तारीख से एग्जाम आ रहे हैं, मेरे को पता है, ठीक है, बच्चे कमेंट कर रहे थे कि भैया पंद्रह तारीख से एग्जाम आ रहे हैं, आपको याद नहीं है, मेरे को बिल्कुल याद है। अगर आप चाहते हो कि एक प्रॉपर शेड्यूल, एक प्रॉपर आप ये मान सकते हो एक रोड मैप बना दूं मैं कि अभी से पंद्रह तारीख तक क्या क्या चीजें आपको फॉलो करनी है, तो आप नीचे कमेंट कर देना, बिल्कुल आ जाएगा। हर एक पॉइंट पे मैं आपके साथ खड़ा हूं। आपसे ये शर्त रहेगी कि जो जो चीज बता रहा हूं उसको बात मान के आप फॉलो कर लो। जितने टॉपर के इंटरव्यू देखते हो ना आप चैनल पे, अगले टॉपर आप होगे, ठीक है। ध्यान से हर एक चीज सुनते रहना। सबसे पहली चीज भैया, टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा, बहुत बच्चों के डाउट आ रहा है, ठीक है। अभी आपका जो सीनियर बैच था उनके लिए एक वीडियो बनाई थी, जो ग्यारहवीं में आ चुके हैं, उनको भी मैंने ये चीज़ बताई, आपको भी मैं चीज़ बताना चाह रहा हूँ। उनके लिए तो भाई ऐसे जेई नीट ऐसे बड़ी बड़ी चीज़ें भी थी अभी साथ में, आपके लिए अभी सिर्फ दसवीं का एक बोर्ड है, उसके लिए टाइम कैसे मैनेज करना है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। भैया हमारे तो सबसे पहले सुबह सुबह स्कूल हो जाता है, स्कूल भी अपने सात आठ घंटे चले जाते हैं, स्कूल के बाद हम आते हैं एक दो घंटे आराम करते हैं, फिर उसके बाद हमारी कोचिंग शुरू हो जाती है, कोचिंग शुरू करने के बाद हम घर पर आते हैं, फिर स्कूल का होमवर्क होता है, कोचिंग का होमवर्क होता है, कोचिंग के आपके आ, क्या कहते हैं जितनी और आपको मॉड्यूल वगैरह मिली होती है वो करनी होती है। सेल्फ स्टडी का तो भैया टाइम ही नहीं मिल पाता, कैसे करें? क्या ये चीजें दिमाग में आ रही हैं?
स्मार्ट प्ले करना पड़ेगा, हमें स्मार्टली खेलना पड़ेगा। ये चीज़ मैंने पिछले साल एक Short Film में बच्चों को बताने की कोशिश करी थी। आप सभी को बिल्कुल ऐसे कंसाइजली बता देता हूँ क्योंकि ज़्यादा टाइम मैं आपका वेस्ट नहीं करूंगा। भैया हमारी ना जो होमवर्क होता है इसमें दो चीज़ें होती हैं। एक होता है कि हमें सिर्फ कॉपियाँ कंप्लीट करनी है, हमें उसमें एक्टिविटीज़ करनी है और ये सारे काम करने हैं। एक होता है कि हम प्रॉपर उसमें बैठ के रिवीजन कर रहे हैं या फिर अगले टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं। ये दो तरह के हमारे स्कूल के होमवर्क होते हैं। मेरा ये सजेशन रहता है कि यार देखो स्मार्ट खेलना है ना, तो जो आपका पूरा दिन का प्रोडक्टिव टाइम है, प्रोडक्टिव मतलब जिस समय आपका ऐसा होता है ना, पूरे दिन में हम ऐसे एक टाइम ऐसा जरूर आता है जिसमें हमारा मन करता है कि अब तो दम लगा के पढ़ूंगा। होता तो होगा है ना, नहीं होता भैया, हम तो भैया पूरे टाइम मस्ती में, ऐसा कुछ नहीं होता यार। एक टाइम जरूर ऐसा होता है जिसमें हम थोड़े से प्रोडक्टिव रहते हैं, हमें नींद कम आ रही होती है, है ना, हम सो के उठते हैं, बीस पंद्रह मिनट का नैप लिया, उसके बाद उठे तो हम प्रोडक्टिव ज़्यादा फील कर रहे होते हैं। तो कोशिश करो उस प्रोडक्टिव वाले टाइम में ना ये सारे काम ना हो कि हम कॉपियाँ भर रहे हैं, एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। उस प्रोडक्टिव वाले टाइम में हमारी रिविजन हो रही हो, हमारी सेल्फ स्टडी हो रही हो। क्या मेरी बात समझ में आई? ये जो सारे काम है ना जिसमें कॉपियां भरनी होती है, एक्टिविटीज करनी होती है, कोशिश करो ये बिल्कुल रात में सोने से एक घंटे पहले हम कंप्लीट कर लें। जो शुरू का बाकी का दिन है, जो हमारा प्रोडक्टिव जा रहा है, उसमें वो काम करें जिसमें हमें रिवीजन करनी है, जिसमें हमें अपने नोट्स रिवाइज करने हैं, जिसमें हमें सवाल प्रैक्टिस करने हैं, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, क्वेश्चंस के प्रैक्टिस करनी है। कोशिश करो ये सारे काम इस वाले समय पे हो जिसमें हम प्रोडक्टिव हैं। ये छोटा सा हैक है, बच्चों के दिमाग में नहीं आता है। बच्चे क्या करते हैं भैया, स्कूल से आए, सबसे पहले तो कॉपियां भरने बैठ गए, कॉपियां भरने बैठ गए, पूरा दिन निकल गया, रात में दिमाग में आता है कि सेल्फ स्टडी करनी है, पर रात में क्या होता है, नींद आने लग जाती है तो सेल्फ स्टडी का टाइम ही नहीं मिलता। ये सबसे बड़ा ब्लंडर है। तो प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेगी। हमारी प्रायोरिटी है इस समय कि भाई जब प्रोडक्टिव टाइम है उस समय ऐसा काम करूं कि भाई जिसमें दिमाग लग रहा है, हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, हम कुछ चीज़ याद कर रहे हैं, हम नोट्स का रिवीजन कर रहे हैं, हम क्वेश्चन और लगा रहे हैं, हम एनसीईआरटी सॉल्व कर रहे हैं, हम सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। ये सारा काम कब हो? जब हम प्रोडक्टिव हैं। और जो बाकी का अपना ऐसा है कि भाई कॉपियां भरनी है हमें बैठ के, ईयरफोन लगाओ, लगा के अपने जितना भी टाइम अपना बचा है, किसी की कॉपी वॉपी ले ली, उससे देख के छाप लिया। छोटे से हैक्स हैं जो आपको दिमाग में रखने पड़ेंगे, इससे आपका टाइम मैनेज होगा, ठीक है। तो ये भी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। हम अगले पॉइंट पे जाते हैं। आप मेरे से ज़्यादा समझदार हो, इसको ज़्यादा मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, नहीं तो स्कूल वाले मेरे ऊपर आ जाएंगे कि यार आप ऐसी ऐसी बातें करते हो। अब आते हैं दूसरी पॉइंट पे। दूसरी पॉइंट ये है कि जितने भी बच्चों से मेरी बात हुई ना, उन्होंने एक पॉइंट बोला कि भैया जब एग्जाम का टाइम आता है ना, उस समय हम सोचते हैं कि पेपर में कैसे लिख के आना है जिससे कि अच्छे नंबर आए, प्रेजेंटेशन कैसी होनी चाहिए। पर हमने एक चीज रियलाइज करी कि यार अगर हम जो शुरू का ही टाइम है हमारा, भाई अभी हमारे अगस्त चल रहा है, अगस्त हो गया, सितंबर हो गया, अक्टूबर हो गया, नवंबर हो गया, एग्जाम तो आपके फरवरी एंड में जाके होंगे, ठीक है, पंद्रह फरवरी से बेसिक बेसिक एग्जाम है, उसके बाद मेन वाले बाद में।
तो बच्चे क्या करते हैं कि जनवरी में सोचेंगे बैठ के कि जब सैंपल पेपर लगा रहे हैं, हम क्वेश्चन बैंक लगा रहे हैं, उस समय बैठ के हम प्रेजेंटेशन के बारे में सोच रहे हैं कि क्वेश्चन को कैसे लिखना चाहिए, पॉइंट वाइज लिखना चाहिए, अंडरलाइन करना चाहिए। पर बच्चों ने बोला अगर भैया इस चीज को हम शुरू से ही करना शुरू कर दें तो हमें एंड में वो ज्यादा टाइम फालतू नहीं जाएगा। तो इसलिए कोशिश ये करो कि अभी आप जब बैठ के तैयारी कर रहे हो, ठीक है, आपका कोई टेस्ट हो रहा है, आपकी वीकली टेस्ट हो रहे हैं, आपके यूटीज हो रहे हैं, ठीक है, आपके हाफ ईयरली एग्जाम हो रहे हैं, ठीक है, आपके हाफ ईयरली एग्जाम्स हो रहे हैं, आपके जो ट्यूशन क्लासेस हैं, आपकी जो कोचिंग है उसके टेस्ट हो रहे हैं, तो कोशिश करो कि इसी में ही आप अपनी जो प्रेजेंटेशन है वो अच्छी करो। भैया प्रेजेंटेशन का मतलब क्या होता है? प्रेजेंटेशन का एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं जो कि एक और टॉपर है, उस, उन्होंने मेरे को भेजा कि भैया इस तरह से, फॉर एग्जांपल, ये एक एग्जांपल है और डीप में मैं बाद में आपको एक्सप्लेन करता हूं। मान लो एक क्वेश्चन आ गया कि जी डिस्क्राइब द कंट्रीब्यूशन, है ना, अभी जरूरी नहीं है आपके सिलेबस में अभी हो ना हो, पढ़ रखा नहीं पढ़ रखा, आप ये समझ लो कि क्वेश्चन को कैसे फ्रेम करना होता है। Describe the contribution of Mahatma Gandhi for the upliftment of Dalits, contribution of Mahatma Gandhi for the upliftment of Dalits are. तो उसने क्या कहा कि भैया तीन नंबर का सवाल है, तो तीन नंबर के सवाल में जब हम तीन पॉइंट लिखते हैं ना वो छोटे छोटे लगते हैं। तो आप ये करो, सबसे पहली तो चीज जो हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है कि जो क्वेश्चन है उसी क्वेश्चन को सबसे पहली लाइन में हमने लिख दिया, ठीक है, ये एग्जाम्पल है, अभी ध्यान से सुनो। तो क्वेश्चन को हमने सबसे पहली लाइन में लिख दिया कि the contribution of Mahatma Gandhi for the upliftment of Dalits are as follows. ये हो गया, थोड़ा सा भर गया। फिर जो हमें दूसरा पॉइंट लिखना था ना, जो हमें पॉइंट नंबर पहला, दूसरा नहीं, पॉइंट नंबर जो पहला हम यहाँ पे डायरेक्ट लिखने वाले थे, कोशिश करो उस पॉइंट की एक हेडिंग दे दो कि जी गांधी जी ने टाइटल कर दिया था उनको एज हरिजन्स, लाइक अब इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया कि Mahatma Gandhi Gandhi called Dalit as Harijans which mean children of God to relate them with the God. तो हमने क्या करा, जो पॉइंट है उसको पहले ही हमने एक टाइटल में लिख दिया, तो इससे क्या करा, थोड़ा सा भरा भरा लगेगा। इस बच्ची ने एक और बात बोली कि भैया कई बार क्या होता है ना कि अगर हम टाइटल ही लिख देते हैं ना तो टीचर जरूरी नहीं है आपका पूरा आंसर पढ़ेगा, वो देखेगा अच्छा टाइटल देम एज हरिजन बिल्कुल सही पॉइंट है, दूसरा ऑर्गेनाइज सत्याग्रह बिल्कुल सही पॉइंट है, तीसरा वर्क हिमसेल्फ बिल्कुल सही पॉइंट है। तो कई बार क्या करता है वो ज्यादा रीड नहीं करेगा तो आपकी नंबर कटने की जो संभावना है वो भी कम हो जाएगी। तो इसलिए कोशिश ये करो कि इस तरह से हम लिखने की ट्राई करें। ये हो गया आपका साइंस और एसएसटी के लिए। मैथ्स के लिए, इंग्लिश के लिए, इसके लिए ना आपके जो सीनियर्स हैं उनके एग्जाम के टाइम पे मैंने एक वीडियो बनाई थी अलग अलग एग्जाम्स के लिए, तो आप उसे अभी से देख सकते हो। थोड़ा सा स्मार्ट हम अभी खेल लें, ठीक है। टॉपर्स कुछ भी चीज़ अलग नहीं करते हैं, वो हर चीज़ को अलग तरीके से करते हैं। मतलब कि अभी बच्चे बैठे होंगे सिर्फ मगअप करने पे, पर आप क्या कर रहे हो, आप मगअप भी कर रहे हो, साथ साथ में आप प्रेजेंटेशन पे भी ध्यान दे रहे हो। और बच्चे क्या करेंगे, अभी तो मगअप कर लेंगे, कुछ भी चीज याद कर ली, बस पढ़े गए पढ़े गए पढ़े गए। प्रेजेंटेशन के बाद में सोचेंगे कि अच्छा एग्जाम में तो इस तरह से लिख के आना होता है, फिर उनके बाद में जाके क्या होता है, हाथ पैर फूलने हो जाते हैं कि भैया आप कैसे लिखे कैसे लिखे, एंग्जाइटी होनी शुरू हो जाती है।
तो आप क्या करो, अभी से उस चीज़ को स्टार्ट कर दो। ज़्यादा टाइम हम एंड में देने से बढ़िया अभी से धीरे धीरे टाइम दे दें तो हम एंड में जाके अपने आप थोड़ी क्लास से आगे होंगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो हमने क्या करा, जैसे मैथ्स की प्रेजेंटेशन एक वीडियो मैंने बनाई थी बच्चों के लिए, साइंस की प्रेजेंटेशन वीडियो बनाई थी, एसएसटी की प्रेजेंटेशन वीडियो बनाई थी, है ना, आपकी इंग्लिश की एक प्रेजेंटेशन वीडियो बनाई थी। ये सारी आप अभी से देखना शुरू कर दो। आपने एक बार देख ली, जिस तरह से मैंने बोला है एग्जाम में आंसर लिखने के लिए, वो आपने अभी से देख लिए, तो आपके सबसे पहले तो सारे टेस्ट वगैरह में उस तरह से लिखोगे तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। साथ ही साथ जब आप एंड में एग्जाम देने जाओगे तो आपको अलग से भागना नहीं पड़ेगा कि मैं प्रेजेंटेशन के लिए कुछ अलग से काम करूं, नहीं नहीं, आपको पहले से ही आता है। ये होता है स्मार्ट तरीका खेलने का। क्या मेरी बात समझ में आई? ये हमने दूसरा पॉइंट आप सभी के साथ डिस्कस कर लिया, ठीक है। ये एक एग्जाम्पल था, ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो आपको उन वीडियोस में दिख जाएंगे, तो थोड़ा सा टाइम दो, ठीक है। गोल्ड पड़ा हुआ है चैनल पे, उसको उठाओगे तो आपका बहुत ज़्यादा फायदा होगा। हर एक चीज़ फ्री में है, कोई पैसा हम नहीं लेते हैं। अब आते हैं तीसरी चीज़ पे, इंग्लिश के लिए। बच्चों ने बोला कि भैया, बच्चे क्या करते हैं ना, वन शॉट वीडियो देख लेंगे कि भाई इंग्लिश के लिए यार कुछ नहीं करना, क्लास में भी टीचर पढ़ा रही कोई बात नहीं, अब तो यूट्यूब पे हर चीज़ फ्री में अवेलेबल है। तो हमने क्या करा, कोई भी एक इंग्लिश की वन शॉट वीडियो देख ली और हमें समरी समझ में आ गई और अब हम जाके आंसर लिख देंगे। पास होने के लिए तो ठीक है, पर अच्छे नंबर लाने के लिए ज़्यादा ज़रूर ये सफिशिएंट नहीं है। ये नहीं है कि वन शॉट वीडियोस बेकार हैं या कुछ है, बिल्कुल अच्छी हैं यार, वो सब चीज़ें बहुत हेल्प करती हैं आपको। पॉइंट ये कि उसको देखो ज़रूर, देखने के बाद एनसीईआरटी को ना लाइन बाय लाइन रीड ज़रूर करो। ये फॉर इंग्लिश एंड साइंस दोनों के लिए। इससे फ़ायदा क्या रहेगा, बच्चों ने बोला कि भैया इंग्लिश में क्या होता है ना, अगर आप बुक में से उठा के कुछ कुछ लाइंस अपने आंसर में डालोगे तो वो एक सुंदर आंसर लगता है। टीचर को लगता है कि हाँ यार इस बच्चे ने रीड बुक कर रखी है, इसने एनसीईआरटी एक बार देख रखी है, उसके बाद उसमें से कुछ कुछ लाइंस इसने इंटीग्रेट कर रखी है, तो वो इंप्रेशन एक अच्छा पड़ता है। तो इसलिए आपने एक वन शॉट वीडियो देख ली, आपको एक समरी पता चल गई, एक पूरा सार पता चल गया उस चैप्टर का। जब आपको सार पता चल गया तो कोशिश करो दो तीन बार एनसीईआरटी रीड जरूर करें, अच्छे से रीड करें, ठीक है। आपको पता चले कि एक एक पॉइंट इस कैरेक्टर ने क्या बोला था, इस कैरेक्टर ने क्या बोला था। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ये हो गई इंग्लिश की पॉइंट, ठीक है। अब आते हैं छोटी छोटी चीजें यार जो बच्चे अनजाने अनजाने में भूल जाते हैं और वही एक गैप लिया आता है एक टॉपर में और एक एवरेज बच्चे में। तो आपको वो चीज सीखनी है जो एक टॉपर बच्चा अभी से कर रहा है, ठीक है जी। अब आते हैं भैया मैथ्स पे। बच्चों ने बोला कि भैया सवाल is directly in proportional to confidence, मतलब जितने ज्यादा आप सवाल मैथ्स में करोगे उतना ज्यादा कॉन्फिडेंस आपका बढ़ता रहेगा। तो जितने प्रैक्टिस कर सकते हो ना उतने करो। आपके पास टाइम बहुत है, पाँच छह महीने कुछ नहीं, बच्चे एक एक हफ्ते में बैठ के पास हो जाते हैं मैथ टेंथ क्लास में, तो पाँच छह महीने तो बहुत होते हैं। जितने सवाल प्रैक्टिस कर सकते हो उतने सवाल प्रैक्टिस करो।
खाली एनसीईआरटी नहीं, मैं यार आज से पहले बस ये बोलता था कि जब तक मेरा ऐसे टॉपर से बातचीत नहीं हुई थी अभी, उनसे पहले मैं बोलता था बच्चों को सिर्फ एनसीईआरटी कर लो, मैथ्स में बहुत है ये है। पर बच्चों ने बोला कि भैया बहुत है एक एवरेज मार्क्स लाने के लिए, पर अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझना है, आपका ऐसा हो जाना चाहिए कि आपको मैथ्स से प्यार हो जाए, तो कोशिश करो कि एक रेफरेंस बुक कोई भी उठा लो, आरडी हो गई, आरएस हो गई, कोई भी हो गई, भारी चीजें हैं पर आप अभी से करना शुरू कर दोगे तो आपको हल्की लगनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। पर कोशिश ये करना कि उठाओ तो पूरी करो, ये नहीं कि भैया चार सवाल करे उठा के रख दी, नहीं नहीं नहीं, एक बुक उठानी है और उसको अच्छे से करना है, दम लगा के करना है, पूरी करनी है। तो कोशिश ये करना जितने मैथ्स में हमारे सवाल प्रैक्टिस हो जाए, जितने बेसिक्स वाले सवाल हो जाएं, आपको ऐसा हो जाना चाहिए कि आपने इतने सवाल प्रैक्टिस कर लिए कि आपने अब सवाल देखा और आपके दिमाग में क्लिक कर गया कि फॉर्मूला ये वाला लगेगा। ये कैसे क्लिक करता है, हमारे टीचर्स को कैसे पता चलता है भैया कि यार हम कई बार होता है ना कि हमसे कोई सवाल नहीं हो रहा, हम जाके सर से पूछते हैं कि सर ये वाला सवाल कैसे करना है, तो सर बोलते हैं अच्छा इसमें तो ये लग जाएगा। हम सोचते हैं यार सर को इतनी जल्दी कैसे क्लिक कर रहा है, वो इसलिए क्योंकि उनकी प्रैक्टिस बहुत हो रखी है। तो आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आपको फायदा मिलेगा, उतना ज्यादा आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। भैया मैथ से डर लगता है, सवाल नहीं हो पाते, फिजिक्स से डर लगता है, क्यों लगता है? क्योंकि हम सिर्फ थोड़ी बहुत चार चार सवाल करके बैठे हुए हैं, थोड़ा सा उन्होंने ट्रिक सवाल पूछ दिया, हम डर जाते हैं। तो क्या करो, जितनी प्रैक्टिस हो सकती है उतनी प्रैक्टिस करो। दिन में एक टाइम बना लो कि यार इस समय बैठ के मैं मैथ्स की या फिर फिजिक्स की प्रैक्टिस करूंगा, न्यूमेरिकल्स की, और अच्छे से करूंगा। खाली सवाल करना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये भी है कि एक मिस्टेक बुक बनाओ। ये एक नई चीज बच्चों ने बताई मेरे को कि भैया हम क्या करते थे, एक रफ कॉपी साथ में रखते थे, भाई जिसमें सवाल कर लें वो तो ठीक है, पर साथ में एक और कॉपी हमने जरूर रख ली जिसमें अगर कोई भी चीज हमें लगी ऐसी कि ट्रिकी सवाल है, थोड़ा सा थोड़ा सा और कंसेप्चुअल सवाल है, थोड़ा सा मुश्किल सवाल है, कुछ ऐसा सवाल है जो घूम के आया हुआ है, कोई ऐसा सवाल है जिसमें मैं बार बार मिस्टेक करता हूं, वो सवाल हमने एक अलग से कॉपी बना रखी है, पंद्रह बीस रुपए की कॉपी ले रखी है, उसमें मैं उन सवालों को लिखता हूं कि जैसे मान लो मेरा चैप्टर नंबर वन चल रहा है, ध्यान से सुनना, जैसे मान लो मेरा चैप्टर नंबर वन चल रहा है, तो चैप्टर नंबर वन में बैठ के कोई भी एक रिफ्रेशर बुक ले रखी है, ठीक है, मैथ्स की हमने कोई भी रिफ्रेशर बुक ली, चैप्टर नंबर वन हम कर रहे हैं, ठीक है, तो हमने एक जो रफ कॉपी है उसमें सवाल सॉल्व कर रहे हैं, सवाल सॉल्व कर रहे हैं, हो रहा है, हो रहा है, बहुत अच्छी बात है, हो रहा है, अच्छी बात है, हो रहा है, अच्छी बात है। कहीं पे आपको ऐसा लगा कि ये वाला सवाल जो है ये थोड़ा सा ट्रिकी है, तो आपने क्या करा, ये जो आपकी मिस्टेक बुक है, इस मिस्टेक बुक में आपने इस सवाल को यहाँ पे लिख दिया कि यार ये चैप्टर नंबर वन का, ये चैप्टर नंबर वन का एक इंपॉर्टेंट सवाल है जिसमें मैं बार बार गलतियां कर रहा था और इसमें एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, वो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपने हिंदी में यहीं पे लिख दिया, ठीक है, किसी और को तो दिखानी नहीं है, तो अपनी भाषा में यहाँ पे लिख दिया कि इसमें मैं ये गलती कर रहा था और इसमें ये चीज नहीं है। जो लाइन में बोल रहा हूं ना, इसी को ऐसे लिखना कि इसमें मैं ये गलती कर रहा था और इसमें ये ये चीज नहीं है, ऐसे लिखो। ये क्या होगा कि आपने एक बार तो कर ली रिफ्रेशर बुक, अब बार बार कोई करोगे, दूसरी बार क्या करना है कि हमने सिर्फ मिस्टेक बुक देख ली कि ये इंपॉर्टेंट सवाल था, ये हमने कर लिया। ये नई चीजें जो टॉपर करते हैं, अभी पता चला है, मेरे को भी नहीं पता था, ठीक है, आप सभी की तरह मैं भी नया हूं इन चीजों में, नया तो नहीं मतलब हाँ कुछ कुछ चीजें मेरे को बच्चों से ही पता चलती हैं।
तो मिस्टेक बुक आपने बना ली, ये हो गया मैथ्स के लिए। फिजिक्स के लिए भी जितने सवाल ज्यादा करोगे उतना ज्यादा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। अब बात आती है तीस, एक और इंपॉर्टेंट चीज की जो बच्चों ने बोली कि भैया रूटीन में ना हमने एक घंटा ऐसा बना रखा था जिसमें हम कोई भी मोबाइल फोन, कोई भी सोशल मीडिया, कोई भी डिवाइस नहीं रखेंगे। आजकल बहुत मुश्किल है यार स्मार्टफोन को छोड़ना, ठीक है, मेरे को भी पता है, छोड़ दो तो बहुत अच्छी बात है, पर अगर नहीं हो पा रहा है तो कोशिश करो दिन में एक घंटा या डेढ़ घंटा ऐसा जरूर हो जिसमें कि एक no mobile phone, no phone time हो, ठीक है, जिसमें कि हमने नहीं उठाएंगे फोन, हम कुछ नहीं करेंगे। ये क्या होता है ना, ये आपको कंट्रोल करना सिखाएगा। ये नहीं कि मैसेज की नोटिफिकेशन आई और हम फोन पे भाग गए, नहीं नहीं, एक घंटा ऐसा हो जिसमें हम बैठे हुए हैं, डेढ़ घंटे हम बैठे हुए हैं, सिर्फ हम सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, सिर्फ हम अपने कॉपी किताब से बैठ के पढ़ रहे हैं और फोन वोन सब साइड में है। फिर डेढ़ दो घंटे बाद हमने पंद्रह मिनट के लिए फोन चला लिया, तो ये एज अ रिवॉर्ड भी रह गया। तो ऐसी चीजें, ऐसे ऐसे स्लॉट्स अगर तुम दिन में रखोगे बहुत काम आएंगे। ये बच्चे जो मेरी बात हुई उन्होंने करा है, आप करोगे आपका भी बहुत फायदा होगा, ठीक है। कंसंट्रेशन पावर बढ़ती है, हम ये नहीं कि हम बार बार डिस्ट्रैक्ट होते रहेंगे। ये चीजें अगर आप करोगे तो आपका बहुत फायदा होगा, ठीक है जी। अब आते हैं एक और पॉइंट पे जो बच्चों ने बोला कि भैया कम घंटे with consistency regularly is greater than more hour but for only one day. क्या बोला भैया कि भाई आज तो मेरा बहुत मन करा भैया पढ़ने का और मैं चार घंटे पढ़ रहा हूं, मैंने चार घंटे पढ़ भी लिया पर कल मैं एक घंटे नहीं पढ़ पाया। ये गलत है, ये बेकार है एज कंपेयर टू कि हम सिर्फ दो दो घंटे पढ़ रहे हैं रो, रोज के, पर हम कंसिस्टेंटली पढ़ रहे हैं। कोशिश करो हम कंसिस्टेंट रहे। टॉपर और एवरेज बच्चे में जो मेन अंतर था, जितनी मेरी बात हुई उन्होंने ये कहा कि भैया हमने शुरू से पढ़ना शुरू कर दिया था, ऐसा नहीं है कि हम आखिरी में जाके सोच रहे थे कि अब मैं बारह घंटे पढ़ूंगा, वो बहुत हेक्टिक रहता है और उससे हम इतना तगड़ा अचीव नहीं कर पाते जितना अभी हमने अचीव कर लिया है। तो इसलिए कंसिस्टेंट रहो, रोज के दो घंटे कंसिस्टेंटली पढ़ना ये ज्यादा, it is much better than कि हम आखिरी में जाके बारह बारह घंटे पढ़ रहे हैं। वो हेक्टिक रहता है, उसमें सारा सिलेबस अच्छे से नहीं हो पाता, उसमें हम डरे भी रहते हैं कि यार हो पाएगा नहीं हो पाएगा। रोज दो दो घंटे पढ़ लिए, रोज तीन तीन घंटे पढ़ लिए, बस इतना बहुत है, ठीक है। मजे भी करने हैं, दसवीं आ चुकी है, दसवीं एक ऐसी क्लास है, पिछली वीडियो में भी बोला था, जिसमें आप जितने ज़्यादा मजे करोगे उतनी ज़्यादा मेमोरीज बनेंगी। तो जितनी मेमोरीज हम बना सकते हैं दसवीं में बनाएं, उसके बाद तो हमें कहीं कहीं जाना ही है, भाग दौड़ वाली दुनिया में हम चल देंगे। तो इसलिए रोज़ के थोड़े थोड़े कंसिस्टेंटली हम पढ़ रहे हैं और आखिरी में जाके हम एक अच्छा स्कोर लेके आ जाएंगे। ये कुछ पॉइंट्स थे जो मेरे दिमाग में आए, जो मेरे को बच्चों ने बताए थे, और कुछ कुछ मैं रेगुलरली मीटिंग करूंगा यार जितने भी टॉपर्स हैं, ठीक है, आप सभी के लिए, और उनसे जो जो इनपुट आएंगे वो मैं आप सभी के साथ यहाँ पे शेयर करूंगा। आपसे बस ये गुजारिश रहेगी कि आप मेरे साथ बने रहो, आखिरी में जाके हम सब मिलके फोड़ देंगे, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। मैं आपका साथ कभी नहीं छोड़ूंगा, ये फैक्ट है। पिछले तीन साल हो चुके हैं अपने को, ठीक है, ढाई तीन साल हो चुके हैं चैनल पे, और बच्चों ने बहुत अच्छा फोड़ा है, आप भी बहुत अच्छा फोड़ोगे। तब तक के लिए वही पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना है और आग लगा देनी है। Bye bye, take care, best of luck. चलो जाओ पढ़ लो, बाय बाय बाय, पढ़ लो पढ़ लो, बाय बाय।